हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेक्स रोख सम्मोहन व्यसनमुक की तग्य हूँ आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ एक ऐसी मानसीक बिमारी जिसको बोलते है साइकलोथाइमिया कि कोई भी ऐसी बिमारी कि जो दो साल तक चल रही है और जिसमें एक तो मूर जो है वह थोड़ा डाउन है इतना डाउन नहीं है कि उसको डिप्रेशन कहां जाए फुल फ्लेश डिप्रेशन डाउन है फिर थोड़ा सा नॉर्मल हो जाता है फिर थोड़ा थोड़ा सा अब रहुरा अच्छा लगना प् oldest लगना अहीं रावी अडाओ रेंगा यह आप रहेगा और वह इतना नहीं कि उसको पूर पागल कह सकते मैं नहीं है यह फुरै भॉर डिपरेस नहीं म EVER और वह cycle याज़ा है, depression थोड़ा सा down, थोड़ा सा up, थोड़ा सा down, थोड़ा सा up, तो यह लोग actually patient करके मतलब कहने जाते हैं, मतलब उनको कहलाने जाता कि patient करके, यह तो समाज में वैसी निकल जाते हैं, मतलब उनको मालूम ने पड़ता किसी को यह problem है, बगर उनको घर वाले उनको मालूम है कि कुछ ना कुछ घर बड़ होते हैं, और वह कभी-कभी बहुत fast हो सकता है, कि 15 दिन depression, मतलब थोड़ा सा down है, cyclothemia, 15 दिन low mood है, और बाद में 15 दिन high mood है, थोड़ा low mood ऐसा चालू रहता है, cyclist को बलते है, cyclothemia बोलते हैं, तो जब down है, तो जब दोड़ा सा low फिर थोड़ा सा अप हो जाएंगे, तो उसमें चिड़ चिड़ापन है, ज्यादा बाते करना, लोगों से मिलना, जुलना, कुछ तभी नए साओदे करना, उतना नहीं है, ऐसा लोगों को लगता है कि थोड़ा सा गड़बढ है, थोड़ी गड़बढ लगती है, मगर इतन दॉलनी बीमारी दो साल टक चलीए, इसको साइकलो थाइमिया करके साली, rustणा नाम है, जूकि दिस्टर्ब करने नहीं है या फैमिली मेंबर को को थकलिप देने वाले रहते नहीं है, तो फिर होता क्या है कि उनको डॉक्टर के तरफ कोई लेकर जाता नहीं, मतलब ऐसी ध तो ऐसा आपको लगता है कि साइकलो थैमिय है कुछ तो भी है पकट नहीं पारे मर कुछ तो भी है तो उनको उनके फैमिली मेंबर को जरूर ये वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि हम उनका इलाज कर सके क्योंकि उसके लिए इसा साइको थेरपी है कॉगनिटीव ब्याविर थ भी सकेंगे वो ये लोग खुद भी आ सकते हैं इलाज करने के लिए ऐसाने कि उनको किसने जबर्रस्ति लाना चीए करके ये कभी-कभी फिर हाइदी टाइड रही हाइमून रहा तो उसमें फिर शराप के शिकार बन जाते बैसन करना चालू कर देते हैं या बहुत ज्याद करो थैंक ये वेरी मुच